नमस्कार, सलाम NewsClick के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। मैं हूँ मुकुल सरल। सबसे पहले हेडलाइंस। निर्माण मजदूरों की 2 और 3 दिसंबर को देशव्यापी हड़ताल। यूपी सरकार के हर दावे पर सवाल उठाती है नीति आयोग की रिपोर्ट। खेल या राजनीति, अनुच्छेद 370 की तर्ज पर शाह के संसदीय क्षेत्र में खेल प्रतियोगिता। और सिर्फ सरकार नहीं, साम्राज्यवाद पर हुई है किसानों की जीत। अब पहली दिसंबर से लागू होंगे नए कोविड दिशा निर्देश। अब खबरें विस्तार से। देश भर में निर्माण मजदूर अपनी मांगों को लेकर 2 और 3 दिसंबर को देशव्यापी हड़ताल करेंगे। Central trade union, centre of Indian trade union यानी CITU से संबंधित भारत की निर्माण मजदूर फेडरेशन ने देश में निर्माण मजदूरों की मांगों को लेकर इस दो दिवसीय हड़ताल का आह्वान किया है। यूनियन ने दावा किया है कि इस दिन देश भर में निर्माण, मनरेगा और निर्माण क्षेत्र के करोड़ों मजदूर हड़ताल करके काम ठप करेंगे। इस दौरान यूनियन देश भर में विरोध प्रदर्शन और रैली निकालेगी। भारत की निर्माण मजदूर फेडरेशन के राष्ट्रीय अध्यक्ष सुखबीर सिंह ने बताया कि यह हड़ताल निर्माण मजदूरों की मजबूरी है, क्योंकि अब केवल यही एक विकल्प रह गया है। केंद्र की मोदी सरकार ने निर्माण मजदूरों के हक में बने भवन तथा अन्य विनिर्माण श्रमिक रोजगार तथा सेवा शर्तों का नियमन अधिनियम उन्नीस सौ छियानवे को पूरी तरह से खत्म कर इन्हें Labour Code में शामिल किया है और वहां से मजदूरों के अधिकारों को गायब कर दिया गया है। इसे कमजोर कर सरकार निर्माण मजदूरों की सुरक्षा को छीन रही है। ऐसे में अब मजदूरों के पास हड़ताल के अलावा कोई विकल्प बाकी नहीं बचा। Uttar Pradesh पूरी तरह चुनाव के मोड में आ चुका है। Yogi सरकार दिन प्रतिदिन प्रदेश के विकास के नए दावे और विज्ञापन जारी कर रही है, लेकिन क्या यह सच है? उसके हर दावे, हर प्रचार को सरकार का ही नीति आयोग नकार रहा है। नीति आयोग द्वारा जारी मल्टी डायमेंशनल PovertyIndex यानी MPI के अनुसार बिहार, झारखंड और Uttar Pradesh देश के सबसे गरीब राज्य हैं। इस सूची के मुताबिक बिहार की इक्यावन फीसदी जनसंख्या गरीब है, वहीं झारखंड में बयालीस फीसदी और Uttar Pradesh में सैंतीस फीसदी आबादी गरीब है। मध्य प्रदेश में छत्तीस फीसदी जबकि मेघालय में बत्तीस फीसदी आबादी गरीब है। अब अगले साल की शुरुआत में Uttar Pradesh सहित कुल पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। ऐसे में Uttar Pradesh की सैंतीस प्रतिशत आबादी के गरीब होने का यह आंकड़ा इस तरफ इशारा करता है कि आम नागरिक के मुद्दे क्या हैं या क्या मुद्दे होने चाहिए। Uttar Pradesh को उत्तम प्रदेश जरूर कहा जा रहा है, मगर ये आंकड़े कुछ और ही हकीकत बता रहे हैं।
देखना यह भी होगा कि जमीनी स्तर पर आम जन के मुद्दे कितना चल पाते हैं। सबसे कम गरीब लोगों वाले राज्य में केरल, गोवा, सिक्किम, तमिलनाडु और पंजाब का स्थान है। इस रिपोर्ट में स्वास्थ्य, पोषण और शिक्षा की स्थिति के आधार पर गरीबी का मूल्यांकन किया गया है। अब बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। खेल को राजनीतिक रूप देने का नया तरीका ढूंढा गया है। भारतीय जनता पार्टी ने गुजरात में Amit Shah की संसदीय सीट गांधीनगर में अनुच्छेद 370 की तर्ज पर स्पोर्ट्स लीग शुरू करने की सोची है। इस लीग का नाम GLPL 370 यानी गांधीनगर लोकसभा प्रीमियर लीग 370 रखा गया है। इसका आयोजन गांधीनगर की BJP इकाई कर रही है। आपको बता दें कि 2019 में BJP ने जम्मू Kashmir से अनुच्छेद 370 हटा दिया था, जिसके बाद से वहां हालात अब तक सामान्य नहीं हो पाए हैं। अब इस खेल का नाम इससे जोड़कर रखने का उद्देश्य भी आप समझ सकते हैं। बताया जाता है कि इसका सुझाव खुद Amit Shah जी ने दिया है। पार्टी यह कह रही है कि अपने युवा सदस्य बढ़ाने के लिए यह किया जा रहा है। गांधीनगर लोकसभा क्षेत्र के भाजपा प्रभारी हर्षद पटेल ने कहा कि मतदाता सूची में शामिल युवा मतदाताओं को भाजपा समर्थक बनाने के लिए कार्यक्रम आयोजित किए गए हैं। उसके लिए क्रिकेट और कबड्डी का चयन किया गया है। प्रत्येक वार्ड में कम से कम दो टीमें क्रिकेट और कबड्डी के लिए एक एक रखने का लक्ष्य है। अब बात किसानों की, कृषि कानूनों की। कृषि कानूनों की संसद से सोमवार को वापसी हो गई। एक तरफ जहां देश में दक्षिणपंथी विचारधारा का फैलाव होता जा रहा है, तकरीबन करीब हर रोज अल्पसंख्यकों पर हमले हो रहे हैं, ऐसे में किसानों की इस ऐतिहासिक आंदोलन को देखकर प्रेरणा तो मिलती ही है, बल्कि विश्वास भी जगता है कि विरोध और एकता से कितना कुछ हासिल किया जा सकता है। वरिष्ठ लेखक प्रभात पटनायक लिखते हैं कि किसानों की यह लड़ाई इतिहास की सबसे महानतम लड़ाइयों में गिनी जाएगी। वो कहते हैं कि किसानों की यह जीत बुनियादी तौर पर साम्राज्यवाद के लिए एक धक्का है। इसको ऐसे भी देखना चाहिए कि एक साल के बाद भी सरकार ने किसानों के मुद्दे जानने या उन पर बहस करने की कोशिश नहीं की। जिस तरह से बिना बहस के कानून लागू किए गए, उसी तरह बिना बहस के यह कानून वापस भी ले लिए गए। जानकारों का मानना है कि इस आंदोलन का असर आने वाले Uttar Pradesh चुनाव में देखने को मिलेगा, क्योंकि इसमें पश्चिमी Uttar Pradesh के किसानों का सहयोग बढ़ चढ़कर देखा जा रहा है। अब अंत में बात कोविड की। कोविड 19 के नए वेरिएंट ओमिक्रोन के आने के बाद सावधानी के तौर पर भारत में दिशा निर्देश जारी कर दिए गए हैं, जो 1 दिसंबर से लागू होंगे। इसके तहत विदेश से आने वाले हर व्यक्ति को 14 दिन के ट्रैवल हिस्ट्री नेगेटिव रिपोर्ट देनी होगी। यह वेरिएंट सबसे पहले दक्षिण अफ्रीका में पाया गया था, ऐसा दावा किया जा रहा है। वहां रह रहे भारतीयों को इंडियन एम्बेसी में जाने के लिए कहा गया है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने दिल्ली के लोकनायक अस्पताल को Omicron Variant का इलाज करने के लिए डेडिकेटेड अस्पताल बनाया है।
वहीं पिछले 24 घंटों में भारत में कोविड के 7000 से कम मामले सामने आए हैं और 60 मरीजों की मौत हुई है। अब तक कोरोना के 123 करोड़ से ज़्यादा वैक्सीन दी जा चुकी हैं और पिछले 24 घंटों में 78 लाख वैक्सीन की डोज दी गई हैं। तो आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। आप हमारी साइट पर विजिट कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हमारी पत्रकारिता को समर्थन दीजिए। धन्यवाद।